जय जिनेंद्र, कैसे हैं आप सब? aarju ik khwaish में आप सभी का स्वागत है। आज विशेष जानकारी में हम बात करेंगे राहुकाल की। राहुकाल सभी जानते हैं एक अशुभ मुहूर्त है, तो इसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। राहुकाल को शुभ कार्यों के लिए निषेध माना गया है। राहुकाल में किए गए शुभ कार्यों में विघ्न आते ही आते हैं, असफल हो जाते हैं। राहुकाल की अवधि कितनी होती है? नब्बे मिनट, अर्थात डेढ़ घंटा। राहुकाल की इतनी जानकारी आपको दी, इसको ज़्यादा डिटेल में अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। फिलहाल आज का वीडियो डीपली राहुकाल के बारे में बताने के संबंधित नहीं है। आज की खास वीडियो है कि राहुकाल जैसे अशुभ योग में दुर्गा उपासना करनी चाहिए। क्या देवी पूजन राहुकाल में किया जा सकता है? माला जाप, हवन आदि किसी भी प्रकार के दुर्गा सप्तशती, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र, सप्तशती पाठ, दुर्गा कवच, माँ भगवती का सिद्ध मंत्र, ये सभी, ये सभी क्या राहु काल के अशुभ समय में कर सकते हैं? आज की विशेष जानकारी इसी बारे में है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। बहुत ही ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा इस वीडियो के माध्यम से कि राहु काल अशुभ भी हो सकता है तो क्या शुभ हो सकता है। चलिए आइए बात करते हैं। जहाँ शुभ कार्यों में राहु काल वर्जित है, वहीं तंत्र कार्य करने में, तंत्र परंपरा में दुर्गा उपासना के लिए राहु काल को बहुत ही फलदायक माना गया है। राहु काल जहाँ पर शुभ कार्यों के लिए अशुभ है, वहाँ पर देवी दुर्गा की पूजा में इसका बहुत ही शुभ स्थान है। कहते हैं राहु काल में दुर्गा की उपासना करने से शीघ्र फल मिलते हैं, मंत्रों की शीघ्र ही सिद्धि होती है। राहु काल जैसे अशुभ समय में देवी दुर्गा की पूजा शुभ कैसे है, चलिए ये जानते हैं। पुराणों के अनुसार समुद्र मंथन के बाद जब भगवान विष्णु मोहिनी का रूप धारण कर अमृत का वितरण कर रहे थे, उस दौरान सिंहिका का असुर पुत्र देवताओं की पंक्ति में बैठ गया और छल से उसने अमृत पान कर लिया था। पास बैठे सूर्य और चंद्रमा ने भगवान विष्णु से इसकी शिकायत भी की।
तो उन्होंने सुदर्शन चक्र से उस दैत्य का सिर काट दिया। चूँकि अमृत उसके गले तक पहुँच चुका था, इसलिए सिर अलग होने के बाद भी असुर पुत्र जीवित रहा, वहीं धड़ भी जीवित रहा। सिर वाला भाग राहु कहलाया और धड़ वाला भाग केतु कहलाया। शाक्त मतानुयायियों के अनुसार राहु चंड और केतु मुंड नामक असुर बने। भगवती काली ने इन्हीं दोनों असुरों का वध किया था। दुर्गा सप्तशती के सप्तम अध्याय में इसका पूरा वर्णन मिलता है। चंड मुंड से संबंधित काल अर्थात राहु काल में देवी की उपासना इसी कारण से शीघ्र फलदायी मानी जाती है। महाकाली ने चंड मुंड का वध किया था, इसलिए दुर्गा के काली स्वरूप की उपासना राहु काल में की जाती है।
राहु काल में महाकाली की उपासना करके आप अपने भयंकर से भयंकर शत्रुओं से निजात पा सकते हैं।
राहु आसुरी ग्रह है। पुराणों के अनुसार वह सिंहिका का पुत्र है। भगवती दुर्गा ने असुरों के नाश के लिए अनेक अवतार लिए। मधुकैटभ नामक असुर भी राहु केतु के कारक तत्व में सम्मिलित किए जाते हैं। सप्तशती के अनुसार इनका भी वध माता दुर्गा ने ही किया, इसलिए इनके काल में की गई दुर्गा उपासना शीघ्र फलदायी होती है। दुर्गा कवचेश्वर के अनुसार नैऋत्य में नारसिंहिका एवं उद्धव दिशा में दुर्गा रक्षा करती है। नैऋत्य दिशा का स्वामी राहु है, वहीं उद्धव दिशा के स्वामी केतु हैं। राहु काल में दुर्गा उपासना से इन दोनों स्वरूपों की कृपा प्राप्त होती है। स्वर शास्त्रियों की बात करें तो राहु काल के दौरान सुषुम्ना नाड़ी सुषुम्ना नाड़ी सहज रूप से चलती है, इसलिए राहु काल में प्राणायाम की सलाह दी जाती है। तंत्र विशेषज्ञों की मान्यता के अनुसार सुषुम्ना नाड़ी के काल में मंत्र जप करने से मंत्र सिद्धि बहुत जल्दी होती है, अति शीघ्र होती है। इसीलिए नवारण आदि मंत्रों का जप राहु काल में करने की सलाह दी जाती है। स्वर विज्ञान के बारे में पहले भी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, अगर आप स्वर ज्ञान के बारे में नहीं जानते उनको पहले देखिए, उन्हें समझिए, फिर आपको पता चलेगा कि सुषुम्ना नाड़ी कौन सी होती है, सुषुम्ना स्वर कौन सा होता है। तो इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। राहु काल में सप्तशती पाठ करने से, कब करने से और किस प्रकार मनोकामना पूर्ण होती है, इस संदर्भ में और भी बहुत सी जानकारियाँ हैं। राहु काल के समय को आपने किस तरह से शुभता में बदलना है, किस तरह से इस अशुभ मुहूर्त का शुभ कार्य में आपने विशेष उपयोग करना है। ये सारी जानकारी पाने के लिए कमेंट बॉक्स में अपने विचार ज़रूर रखिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स पर ही अगली वीडियो आधारित होगी। तो नवरात्रि का ये उत्सव आप सभी के लिए शुभ मंगलमय रहे, इसी प्रार्थना इसी कामना के साथ आज की जानकारी को यहीं पे विराम देती हूँ। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने अपनों का भी ध्यान रखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए ताकि ऐसी दुर्लभ जानकारी सभी तक पहुंच पाए। एडवांस में ही नवरात्रि की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय जिनेंद्र।